हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टो साइलेंट राइटर यूट्यूब चैनल, आर टुडेज टॉपिक इस प्रोनाउन, प्रोनाउन क्या होते हैं, सबसे पहले हम इसकी डेफिनेशन देखेंगे वो वर्ड जो नाउन की जगे यूज किये जाते हैं, प्रोनाउन कहलाते हैं, इसके कुछ पॉइंट्स हैं, जैसे कि फर्स्ट पॉइंट है कि सभी नाउन, चाए वो कोमन हो या प्रोपर, उन्हें प्रोनाउन से रिप्लेस किया जा सकता है इसी का सब पॉइंट ये है कि हम कौन सा प्रोनाउन यूज करें, ये नाउन के जैंडर पर डिपेंड करता है means अगर वो मैस्क्योलाइन है तो ही यूज करेंगे, फैमिनाइन है तो शी यूज करेंगे, न्यूटर है तो इट यूज करेंगे इसका सेकेंड सब पॉइंट ये है कि सिंगुलर नाउन को सिंगुलर प्रोनाउन से और प्लूरर नाउन को प्लूरल प्रोनाउन से रिप्लेस किया जा सकता है For example, Jeet said that Jeet had finished reading the book Jeet क्या है, सिंगुलर नाउन तो हम क्या यूज करेंगे, सिंगुलर प्रोनाउन He क्यूंकि ये मैस्क्योलाइन है, इसके लिए हम He यूज करते हैं Second Example Salim and Karan were going home when Salim and Karan met Jeet अब इसको लिखेंगे Salim and Karan were going home when they met Jeet क्यूंकि Salim and Karan दो person है, तो ये plural noun हुआ, इसलिए they हम plural pronoun ही यूज करेंगे अब इसका second point ये है, कि जब किसी sentence में एक या एक से जादा noun हूँ तो pronoun last mentioned noun को represent करता है लेकिन ऐसी situation में confusion से बचने के लिए noun ही यूज कर लेना चाहिए जैसे कि मैं आपको example बताती हूँ जीत तोल्ड सलीम देच लेट लेट नोड़ीं तो लेट लेट नोड़ीं टो भेट बताती है the school team अब यहाँ पे ही किसके लिए यूज हुआ है जीत के लिए या सलीम के लिए यह confusion होता है इसलिए हम यहाँ पे जिसका नाम यूज करना है उसी नाउन को यूज करते हैं जैसे कि जीत तोल सलीम that जीत है नोट बीन चूजन तो प्ले फोर दर school team और या फिर हम यहाँ पे सलीम का यूज कर सकते हैं इसमें third point है कि जब हम किसी pronoun को यूज करना चाते हैं तो कुछ और words को भी रिप्लेस करना पड़ता है when we want to use pronoun instead of a noun we sometime have to to replace not only noun but other words as well for example Vinod took out his book अब इसको हम कैसे रिप्लेस करेंगे? विनोध टुक आउट इस बुक एंड स्टार्टेड रीडिंग इट बुक को हमने इट से रिप्लेस कर दिया अब मैं आपको कुछ एक्जामपल दूँगी उनमें आपको नाउन की जगे प्रोनाउन का यूज करना है Example 1st Rima looked at the hill in the distance Rima wanted to climb the hill यहां Rima की जगे क्या यूस करेंगे? शी सेकिंड सौरफ साइव वोस रूस्ताम स संब बद्ञन शरफ यूस्ताम थूस्ताम रेट नेवर मेट सौरब एंड रुस्तम दो नाउन है इसलिए प्लूरल हुआ प्लूरल के साथ क्या यूज़ करेंगे दोनों की जगा दे